Hello friends, आज हम बात करने वाले हैं पार्ट चार के महत्वपूर्ण बिंदु और सूत्रों के बारे में। आपका पार्ट चार है द्विघात समीकरण। इसका पहला बिंदु रहने वाला है आपका द्विघात समीकरण का वह समीकरण जिसमें चर x की उच्चतम कोटि दो होती है। द्विघात यानी x की पावर दो, वो द्विघात समीकरण कहलाते हैं। और जिसमें x की पावर वन रहती है, यानी कि x पे कुछ नहीं होता है, सिर्फ x दे रखा होता है, वो हमें आपको पिछले उसमें बताया था, उन्हें कहते हैं हम रेखिक समीकरण, जिसमें घात एक रेखिक समीकरण, जिसमें घात दो द्विघात समीकरण और जिसमें घात तीन वो त्रिघात समीकरण। तो आपको एग्जाम्पल कोई सा भी ले सकते हैं, बस x पे पावर दो रहनी चाहिए। जैसे कि आप देखिए x square plus two x plus one बराबर जीरो, या फिर आप x square minus nine equal to zero, और कई बहुत सारे उदाहरण हो सकते हैं। बस x पे पावर दो होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, कम हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, कम अगर है तो उसके साथ में एक्स स्क्वायर होना चाहिए। जैसे कि आप रेखिक पहला समीकरण देख सकते हैं x square plus two x plus one, अगर टू एक्स प्लस वन दे रखा है तो ये रेखिक समी रेखिक समीकरण हुआ, द्विघात समीकरण नहीं माना जाएगा। अगर इसके साथ में हमने जोड़ दिया है एक्स स्क्वायर तो ये द्विघात समीकरण हो गया, यानी कि एक ना एक पद एक्स स्क्वायर वाला होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं होना चाहिए, एक्स स्क्वायर या इससे नीचे के पद होने चाहिए, द्विघात समीकरण कहलाएगा। दूसरा पॉइंट है आपका द्विघात समीकरण का मानक रूप। मानक रूप तो आप सभी को पता ही है, A x square plus B x plus C बराबर जीरो, ये आपका मानक रूप हुआ। ये आगे तक आपके ये समीकरण काम आएगा, तो इस समीकरण को आप देख सकते हैं, हमेशा ये सेम रहेगा, कोई बदलाव नहीं रहेगा। इसमें जो वैल्यू रहेंगी ए बी सी की वो चेंज हो जाएंगी, ये अचर हैं। तीसरा है द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आप, आपका। द्विघात समीकरण के दो मूल होते हैं, इन्हें हम निम्न विधि से हल कर सकते हैं। आपको एग्जाम में सीधा सीधा पूछ सकता है, कोई भी आपको समीकरण दे दिया और उसमें पूछ सकता है इसके दो मूल के बारे में। तो पहला है गुणनखंड विधि, इसे हम एक एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं गुणनखंड विधि को। देखिए आपने एग्जाम्पल लिया x square plus five x plus six, हमको आ, क्या करना है, x की वैल्यू निकालनी है। तो इसके दो तरीके हैं, या तो आप फाइव एक्स के दो टुकड़े करें जिससे आप दोनों तरफ बराबर हो जाएंगे और वैल्यू निकल जाएगी। बराबर भी आपको कैसे करना है कि फर्स्ट और लास्ट का multiply x x x square और प्लस में सिक्स दे रखा है, इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना हुआ सिक्स एक्स स्क्वायर। बीच वाले के टुकड़े इस हिसाब से करना है कि आपका जोड़ने पर या घटाने पर जो भी है वो आए फाइव एक्स और मल्टीप्लाई करने पर आया है आपका सिक्स एक्स स्क्वायर। मल्टीप्लाई करने पर सिक्स एक्स स्क्वायर आना चाहिए। जैसे अगर हमने इसका मल्टीप्लाई करा Three x plus two x, तो इसको हम जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, फाइव एक्स बनेगा। और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे three x plus two x को तो क्या बनेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर बनेगा। इस हिसाब से हमको टुकड़े करने हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले एक्स स्क्वायर का गुणांक तथा अचर पद का गुणनफल करते हैं। जैसे कि आपको बताया है, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, एक्स, इसका अचर पद क्या है, इसके साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, वन मल्टीप्लाई हो रहा है। अगर वन को किसी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वही संख्या आती है। वही तरीका है, एक, एक को हम एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर ही आएगा। तो एक इससे लिया और सिक्स, तो एक इंटू सिक्स, सिक्स हमारी वैल्यू आ गई। और दूसरा क्या है, अब x के गुणांक फाइव को ऐसी दो संख्याओं के रूप में लिखते हैं जिनका गुणा करने पर सिक्स एक्स स्क्वायर का वैल्यू आए और योग करने पर फाइव एक्स आए। जैसा कि आपको अभी बताया था, इस तरीके से करना है। ये देखिए फाइव एक्स के टुकड़े करे हैं टू और थ्री के अंदर, इन दोनों को मल्टीप्लाई करा तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा और जोड़ा तो फाइव एक्स आ जाएगा। तो इस तरीके से इसके टुकड़े कर लिए, ये टुकड़े हो गए। अब स्टार्टिंग की दो वैल्यू लेंगे, टुकड़े इस हिसाब से करना है कि दोनों में से कॉमन आ जाए। ये देखिए स्टार्टिंग की दो और ये लास्ट की दो, इन दोनों में से कॉमन लेना है। तो क्या कॉमन आएगा, दोनों में से x कॉमन आएगा। x कॉमन आएगा तो एक में बचेगा x और दूसरे में बचेगा दो। इस प्रकार इसमें से कॉमन लेंगे, इसमें से क्या कॉमन आएगा, इसमें से तीन कॉमन आएगा और अंदर क्या बचेगा, x प्लस दो। तो आपको देखना है ब्रैकेट हमेशा सेम आना चाहिए, x प्लस टू इधर और x प्लस टू इधर, दोनों कॉमन है तो इन दोनों को बाद में कॉमन ले लेंगे। ये देखिए कॉमन ले लिया, x प्लस टू कॉमन और इधर x प्लस थ्री, और इक्वल टू में क्या दे रखा है, जीरो। तो इनकी वैल्यू हम अलग अलग निकाल सकते हैं। जैसे x प्लस थ्री बराबर जीरो कर देंगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी इधर से माइनस थ्री, तो प्लस की कोई वैल्यू को उधर ले जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो x उधर जाके माइनस थ्री हो गया, तो x की वैल्यू एक आ गई माइनस थ्री। इसी प्रकार x प्लस टू बराबर जीरो करेंगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस दो। तो हमारे पास x की कितनी वैल्यू आ गई, माइनस तीन और माइनस दो। इस तरीके से हमें x की वैल्यू निकालनी है। तो द्विघात समीकरण के मूल क्या हुए हमारे, माइनस तीन और माइनस दो। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, लॉन्ग क्वेश्चनों में आ सकता है, इसलिए मिस नहीं करना है। समझ में नहीं आए दोबारा वीडियो देखें, आपको ढंग से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है द्विघाती सूत्र, जिसे हम कहते हैं श्री श्रीधराचार्य विधि। ये सूत्र क्या कहता है, सीधा सीधा आपको द्विघात समीकरण बता रखा है, जो स्टैंडर्ड होता है वो है a x square plus b x plus c. तो इससे हमको क्या निकालना है, द्विघाती समी द्विघाती सूत्र से क्या निकालना है, बी की वैल्यू निकालनी है। बी की क्या, एक्स की वैल्यू निकालनी है। हर जगह हम एक्स की वैल्यू निकालते हैं तो इसमें भी एक्स की वैल्यू निकालेंगे। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स बराबर माइनस बी माइनस हमेशा आगे रहेगा और अगर वो खुद माइनस इधर वैल्यू आती तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, अदरवाइज इधर हमेशा माइनस बी रहेगा, minus b plus minus root b square minus four a c upon, पूरा अपॉन है, पूरे के अंदर बटा है, बटा टू ए। तो ये formula आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट formula है, इससे भी कई क्वेश्चन सीधे सीधे आ जाते हैं, तो इसको भी याद रखना है। और ऊपर जो तीसरा पॉइंट था, तीसरे पॉइंट के पहले और दूसरे दोनों याद रखने हैं आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और लास्ट है इसका द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति याद करना कि प्रकृति कैसी होगी। आपको समीकरण दे रखा है द्विघात समीकरण, उससे आपको क्या करना है, b square minus four a c, b square minus four a c अगर ये बड़ा है जीरो से, अगर इसकी वैल्यू जीरो से बड़ी आ रही है तो इसके मूल क्या होंगे, वास्तविक होंगे और भिन्न भिन्न होंगे। क्या होंगे, वास्तविक होंगे और भिन्न भिन्न होंगे। ये पॉइंट याद रखना है। दूसरा पॉइंट है, अगर ये बराबर हुआ जीरो के, जीरो के बराबर हुआ तो मूल क्या होंगे इसके, वास्तविक और बराबर होंगे। बराबर है इसलिए बराबर, और बड़ा है तो भिन्न, और छोटा है तो क्या होंगे, मूल वास्तविक ही नहीं होंगे। तो ये कभी भी छोटा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज इसके मूल हैं वो वास्तविक नहीं होंगे। ये तीनों पॉइंट हैं, तीनों को याद कर लें। और जिसको समझ में नहीं आया दोबारा एक बार रिपीट करें, रिपीट पे देखें बार बार वीडियो, आपको ढंग से समझ में आ जाएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल और Whatsapp ग्रुप का लिंक है, दोनों को ज्वाइन करके रखें, जिससे एग्जाम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.